नमस्कार मित्रों जै मातादी मित्रों आप शवी का हार्दिक स्वागत है मित्रों देनिक राश्य फल की बात करनी जा रही है एक अगस्त रवी बार के दिन देनिक राश्य फल के बारे में गरहक गोचर की इस्तिती के अनुशार कौन से बड़ी परिवर्तन आज आपकी देन इस त्रहश्य प्लान करें ताकि दिन खाश बने जानने के लिए वीडियो के आंत तक जरूर बने रहें चलिए शुरुआत करती हैं पंचांग से पंचांग की बात करें तू एक अगस्त रवी बार का दिन रहेगा और श्रावन महा के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी र रहेगा शाम 7 बजकर 36 मिनट तक इसके उपरांत किर्ती का नक्षत्र आरम हो जाएगी गंड योग रहेगा रात्री 10 बजकर 1 मिनट तक इसके उपरांत ब्रिधी योग आरम हो जाएगी सोरी राशी रहेगा करक राशी पर और चंद्र इस दिन मैश राशी पर रात्री 2 रहेगा दोपहर के 12 बशकर 7 मिनट से 12 बशकर 69 मिनट तक यह समय नए कारी की शुर्वात बिल्कुल कर सकती है और राहुकल का शमय में रहेगा साम 5 बशकर 26 मिनट से 7 बशकर 4 मिनट तक यह समय निवेश करने से आपको बसना चाहिए क्योंकि यह समय और सुप माना जाता है चलिए बात करते हैं दैनिक राश्री फल देन राश्री वाले जार तक हम आपको बताना चाहेंगे आज आपका दिन आपके लिए कु अब ही शफलता मिलती दिख रही है साथ ही दोस्तों किसी नई डील को फाइनल करना है तो उसे कुछ समय के लिए टाला जा सकता है साथ ही दोस्तों सेहत का ध्यान रखें और आज आपको अपनी सेहत के प्रती सचित रहना होगा क्योंकि उनमें कुछ गिरावट देखने को म बोट सकता है साथ ही दोस्तों आप किसी छोटी यात्रा पर भी जा शकती है और आज सुबह कुछ बातों को लेकर थोड़े परिशान रहेंगे लेकिन भाई की मदद से दो पहर शामान्य हो जाएगा साथ ही दोस्तों अनावस्य खट्ष करने की प्रविर्टी पर रोक लग सकता है वहीं दोस्तों घरेलू जिम्मेदारी के चलती आपको ठकावट होगी और कारोबार आपका ठीक चलेगा साथ ही दोस्तों जोखिम को आज आप टाले जोखिम लेने से आपको बचना होगा वहीं दोस्तों बिरोध्यों से शावधन रहें और लाइफ पाट्नर का शह अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर कर दें शाथ ही सच्चे मन्शे कमेंट बॉक्स में ओम शुर्याय नमह जय सोरी देव जरूर लेख दें सोरी देव आपका कल्यान करें धन्यवाद